दोस्तों, अगर आपके फ़ोन में सॉफ्टवेयर अपडेट आया हुआ है और आपको पता नहीं है, आप नहीं जानते कि अपडेट कैसे करना है या सॉफ्टवेयर अपडेट करना आप नहीं जानते, तो इस वीडियो को देखने के बाद बिल्कुल आप सॉफ्टवेयर अपडेट करना सीख जाओगे अगर लास्ट तक ये वीडियो देख लेते हैं तो। सॉफ्टवेयर अपडेट करने से बहुत सारा नया नया फीचर जो है मोबाइल में ऐड होता है और मोबाइल का जो सिक्योरिटी पावर वो भी जो है बढ़ जाता है। तो यहाँ पे फ़ोन को समय समय पर अपडेट करना काफ़ी ज़्यादा जरूरी होता है। अपडेट कैसे कीजिएगा, सबसे पहले आपको फ़ोन के सेटिंग खोज लेना है, सेटिंग में आ जाना है। सेटिंग में आने के बाद आपको नीचे की तरफ जाना है, नीचे सॉफ्टवेयर अपडेट मिलेगा जहां पे आपको टच करना है। फिर यहां पे आपको डाउनलोड इंस्टॉल का ऑप्शन मिलेगा जिसके ऊपर टच करना है। कोई भी नया अपडेट आया होगा तो यहाँ पे अपडेट जो है आपको दिखेगा। जैसे मेरे फोन में यहाँ पे देख सकते हो दो सौ चौरासी एम बी का नया अपडेट आया है और नीचे जो है डाउनलोड का ऑप्शन है, तो इस पर हम टच करेंगे तो हमारा सॉफ्टवेयर जो है यहाँ पे डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। अब इसको डाउनलोड होने देता है, तब तक वीडियो पॉज करते हैं और पूरा डाउनलोड होने के बाद आगे क्या करना है हम आपको बताएंगे, ठीक है। तो दोस्तों डाउनलोड होने के बाद ये इस तरह से जो है दिखेगा, इंस्टॉल now करने का ऑप्शन आएगा। तो इंस्टॉल now करने से पहले आपको अपना बैटरी चेक कर लेना है। 50-40% से ऊपर आपके फ़ोन का बैटरी रहना चाहिए तभी जो है आपको इंस्टॉल करना है। ये बात आप लोग हमेशा ध्यान में रखिएगा। उससे कम बैटरी है तो आप लोग इंस्टॉल नहीं कीजिएगा, इसको जो है शेड्यूल इंस्टॉल पर टच करके हटा दीजिएगा। तो मेरे फ़ोन में यहाँ पे पचास परसेंट से ज़्यादा बैटरी है तो यहाँ पे मैं इंस्टॉल now पे टच करूँगा, ये इंस्टॉल होगा और फ़ोन जो है ऑफ होगा। ऑफ होने के बाद ये इस तरह से एंड्रॉइड सिस्टम अपडेट जो है दिखेगा और थोड़ा देर वेट करना पड़ेगा, उसके बाद ये ऑन होगा। ऑन होने के बाद सारे ऐप को जो है यहाँ पे अपडेट करेगा, उसके बाद जो हमारा फोन यहाँ पे ऑन हो जाएगा। तो यही प्रोसेस जो है आपको करना है। अगर इतना प्रोसेस आप भी कर लेते हैं फिर आप अपने फोन में नया सॉफ्टवेयर जो है इस तरह से डाल सकते हैं, नया सॉफ्टवेयर जो है आप अपडेट कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए ऑन हो गया, वन you आई लिख दिया और यहाँ पे ये हंड्रेड परसेंट जाएगा। अभी ट्वेंटी फाइव परसेंट अभी दिख रहा है, तो मैं थोड़ा देर वेट करता हूँ, इसको हंड्रेड होने देता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये हंड्रेड परसेंट हो चुका है और हंड्रेड परसेंट होने के बाद जो ये फिर से स्विच ऑफ होगा और फिर से जो है ऑन होगा और यहाँ पे सैमसंग गैलेक्सी लिख दिया। अब जो है ये ऑन होगा, ऑन होने में भी जो थोड़ा इसका टाइम लगेगा, ठीक है। तो थोड़ा देर आपको और वेट पर करना पड़ेगा और यहाँ पे पूरे जो है हमको 10 मिनट जो है वेट करना पड़ा है। मैं, मैं यहाँ पे वीडियो जो है यहाँ पे पॉज कर दिया था, लेकिन 10 मिनट हमको वेट करना पड़ा है। उसके बाद जो ये सब हमको देखने के लिए मिल रहा है, ठीक है। वो 10 मिनट तक 100% हुआ है। तो यहाँ पे आपको थोड़ा देर वेट करना पड़ेगा। उसके बाद देखिए ये फिर से जो है यहाँ पे 100% होगा। अब यहाँ पे वन you आई लिख दिया, ऑप्टिमाइज ऐप जो है यहाँ पे होगा थोड़ा देर, तो और थोड़ा देर वेट करना पड़ेगा। यहाँ पे ये हंड्रेड जो है अब होने वाला है, तो यहाँ पे ये हंड्रेड हो गया। अब देखिए ये क्या करता है। तो अब जो है फाइनली हमारा फ़ोन जो है ऑन हो चुका है और यहाँ पे टाइम डेट जो है सब कुछ आ गया है। अब यहाँ पे स्वाइप करके हम पिन जो है देंगे इसका, तो ये पिन से पहले खुलेगा, उसके बाद फिंगर बाद में काम करेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं हम लॉक दे दिए और ये जो है फ़ोन हमारा स्टार्ट हो गया। तो इस तरह से आप अपने फ़ोन में सॉफ्टवेयर अपडेट कर सकते हैं। कोई भी सॉफ्टवेयर जो है आप अपने फ़ोन में नए तरीके से अपडेट कर सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके आप लोग जरूर बताइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय दोस्तों।